तो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक नई एक्साइटिंग वीडियो में। आज की वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं boAt Rockerz 265 version 2 versus Realme Buds wireless। इन दोनों का प्राइस काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है और साथ ही साथ इन दोनों के फीचर्स भी बहुत ही ज़्यादा सेम सेम से हैं। तो गाइज इन दोनों को कंपैरिजन करना बनता है, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कंपैरिजन होने वाला है। तो guys let's start the comparison. तो गाइस कंपैरिजन स्टार्ट करने से मैं कहना चाहूंगा कि यार दोनों अपने अपने प्राइस सेगमेंट में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बट दोस्तों यार मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है यहाँ पे boAt का रॉकर्स 235 वर्जन 2, क्योंकि यार यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा मुझे साउंड क्वालिटी भी अच्छी लगी है। आगे मैं सब आपको बताने वाला हूँ। कंपैरिजन ये किसी भी कंपनी की तरफ से स्पॉन्सर्ड नहीं है। और हाँ दोस्तों, और, और अपना जो boAt का रॉकर्स 235 वर्जन 2 है ये अभी आउट ऑफ स्टॉक है फिलहाल फ्लिपकार्ट पे। मैंने जो है ट्वीट भी किया था boAt वालों को, आप जाके मेरे कम्युनिटी पोस्ट पे देख सकते हैं। मैं आपको कम्युनिटी पोस्ट में अपडेट करता रहूँगा। तो गाइज आप जो है सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको कम्युनिटी पोस्ट आता रहेगा और जैसी ये जो है नेकबैंड स्टॉक में आ जाएगा वैसे ही आपको मैं कम्युनिटी पोस्ट में अपडेट कर दूंगा। तो गाइस चलिए स्टार्ट कर लेते हैं कंपैरिजन। कंपैरिजन में सबसे पहला पॉइंट मैं कहना चाहूंगा बिल्ड क्वालिटी का। दोनों में भी काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे फुल्ली प्लास्टिक बिल्ड क्वालिटी है यहाँ पे boAt Rockerz 235 में, और वहीं पे आपको यहाँ पे मेटल का बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलता है। कंट्रोलर्स और यहाँ पे मेन यूनिट में आपको मेटल देखने को मिलता है। और वहीं पर अगर मैं बात करूँ boAt Rockerz की, तो गाइस boAt Rockerz में हमें यहाँ पे जो है प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी के साथ साथ यहाँ पे ये जो नेक बैंड है ये एक सिलिकॉन नेक बैंड है। हालांकि दोस्तों सिलिकॉन नेक बैंड यहाँ पे भी है, बट गाइस इन दोनों में काफी ज्यादा क्वालिटी में डिफरेंस है। realme वाला जो है वो काफी ज्यादा लाइट वेट है। हालांकि दोस्तों मटेरियल सेम सेम से है, बट दोस्तों यहाँ पे जो मटेरियल का वेट है वो काफी ज्यादा अलग है। इसका जो वेट है वो काफी ज्यादा हल्का है, क्योंकि यार ये जो है काफी ज्यादा पतला है। यहाँ पे ये नेकबैंड काफी ज्यादा थिन है ये नेक बैंड। और यहाँ पे अगर मैं boAt की बात कर दूंगा, इस boAt जो है काफ़ी ज़्यादा थिक है, जैसे कि आप देख सकते हैं इसका सिलिकॉन काफ़ी ज़्यादा थिक है और काफ़ी ज़्यादा वेट भी है इसका। साथ ही साथ आप यहाँ पे जो कंट्रोल यूनिट देख सकते हैं, ये जो कंट्रोल यूनिट है ये प्लास्टिक का बना हुआ है। और दोस्तों ये कंट्रोल यूनिट जो है वो काफ़ी ज़्यादा मोटा है, इसी कारण से जो है boAt Rockerz का वेट थोड़ा ज़्यादा लगता है आपको गले में। और वहीं पर अगर मैं बात करूँ realme buds wireless की, तो गाइस इनको पहनने के बाद आपको बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा कि आपने जो है कुछ भी वेयर किया है। तो उसी तरीके से इसका जो वेट है वो काफी ज्यादा कम है, यहाँ पे काफी ज्यादा कम है, क्योंकि यार इसका जो कंट्रोल यूनिट है वो भी काफी छोटा सा है, काफी पतला सा है। और वहीं पर अगर मैं बात करूं इसके नेक बैंड की, तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया काफी ज्यादा थिन है ये नेक बैंड। हालांकि दोस्तों अगर मैं दोनों के वायर की क्वालिटी की बात करूं तो गाइस यहाँ पे दोनों के भी वायर काफी ज्यादा रगिड और काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लगे हैं मुझे। और अगर मैं स्पेशली बात करूं realme buds wireless की, वायर की जो कि है यहाँ पे येलो कलर के डिजाइन में दिया गया है, काफी बढ़िया स्ट्रॉन्ग वायर है। यहाँ पे हल्का हल्का सा ब्रेडेड किया हुआ है इन्होंने, ब्रेडेड करने की कोशिश की गई है यहाँ पे, बट ब्रेडेड यहाँ पे नहीं है, हल्का सा थोड़ा सा यहाँ पे डिजाइन दिया हुआ है, थोड़ा सा टेक्सचर दिया हुआ है यहाँ पे इन लोग ने वायर पे। बट दोस्तों दोनों की वायर की क्वालिटी काफी ज्यादा बढ़िया लगी है मुझे यहाँ पे। अगर मैं यहाँ पे दोनों को भी नंबर देना चाहूँ बिल्ड क्वालिटी में, तो गाइस यहाँ पे मैं बिल्ड क्वालिटी में boAt Rockerz 235 को देना चाहूंगा 4 आउट ऑफ 5, और वहीं पे मैं यहाँ पे अपना realme buds Air को देना चाहूंगा, realme buds wireless को देना चाहूंगा 5 आउट ऑफ 5, क्योंकि यार यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी सिर्फ मैटर नहीं करता, यहाँ पे डिजाइन भी मैटर करता है। डिजाइन के साथ साथ यहाँ पे आप जो है अपने प्रोडक्ट को कितना ज्यादा लाइट वेट बना पाते हैं वो भी काफी ज्यादा मैटर करता है यहाँ पे। तो गाइस इसीलिए मैं बिल्ड क्वालिटी में विनर दूंगा realme buds wireless को। तो गाइस आगे बढ़ते हैं यहाँ पे बैटरी लाइफ की तरफ। बैटरी लाइफ में मैं सबसे पहले जो है बैटरी की क्वांटिटी बता देना चाहूंगा। यहाँ पे boAt Rockerz 265 वर्जन 2 में यहाँ पे आपको 200 mAh की बैटरी देखने को मिलती है, और वहीं पे यहाँ पे बड्स वायरलेस जो है realme buds wireless, इसमें आपको 110 mAh की बैटरी देखने को मिल रही है। तो गाइज यहाँ पे जो है इन दोनों में बैटरी डिफरेंसेस काफ़ी ज़्यादा है, दोनों में भी काफ़ी ज़्यादा जो है कैपेसिटी में डिफरेंस है। यहाँ पे 200 mAh है और यहाँ पे 110 mAh है। और दोस्तों यहाँ पे जो है दोनों की भी फंक्शनैलिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर से है, दोनों में भी आपको मैग्नेटिक ईयरबड्स देखने को मिल जाते हैं। इसी कारण से जो है दोनों में काफ़ी टक्कर की लड़ाई होती है बैटरी में भी। फिर भी अगर मैं यहाँ पे बात करूँ बेस्ट बैटरी लाइफ दोनों भी ईयरबड्स में, दोनों भी नेक बैंड में, तो गाइज यहाँ पे मुझे लगा है boAt Rockerz 265 V2, क्योंकि यार यहाँ पे ये काफी बढ़िया बैटरी लाइफ देता है। मुझे यहाँ पे 18 घंटे का मैक्सिमम बैटरी लाइफ दे पाया है। तो गाइस इसीलिए मैं बैटरी लाइफ में भी विनर इसी को दूंगा boAt Rockerz 265 को। और वहीं पे मुझे इसमें बैटरी लाइफ मिला है realme buds wireless में 12 से 13 घंटे का। तो गाइस इसमें भी काफी ज्यादा बढ़िया बैटरी है, बट यार यहाँ पे जो है बैटरी लाइफ थोड़ा सा मुझे एज अ क्वांटिटी अगर आप देखना चाहें तो गाइस यहाँ पे बैटरी क्वांटिटी थोड़ी सी कम भी है। बैटरी लाइफ की अगर हम बात कर ही रहे तो गाइस यहाँ पे मुझे यार काफी बढ़िया चीज लगी है boAt Rockerz 265 में, वो है यहाँ पे यूएसबी टाइप सी पोर्ट। यार 2020 खत्म होने वाला है, तो गाइस यहाँ पे अभी जो है यूएसबी टाइप सी काफी ज्यादा कॉमन हो जाना चाहिए था, फिर भी जो है realme buds wireless में जो है आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट देखने को मिलता है। यार ये काफ़ी बेकार सी चीज़ है, ये एक काफ़ी बढ़िया पैकेज हो सकता था realme के तरफ से पंद्रह सौ रुपये में, बट यार यहाँ पे इन्होंने माइक्रो यूएसबी दे करके जो है इस पैकेज को ख़राब कर दिया है। तो गाइज यहाँ पे भी मैं बैटरी लाइफ और चार्जिंग में मैं विनर देना चाहूँगा boAt Rockerz 265 को। और अगर मैं चार्जिंग टाइम की बात करूँ तो गाइज यहाँ पे इसमें भी और इसमें भी दोनों में भी आपको सेम फीचर देखने को मिलता है। दस मिनट के चार्ज में आप दस घंटे तक का प्लेबैक ले सकते हैं दोनों में भी। और गाइज यहाँ पे इसको boAt Rockerz को चार्ज करने में आपको लगते हैं टू आवर्स आपको मैक्सिमम लग जाएंगे इसे फुल चार्ज करने में, और वहीं पे आपको इसको चार्ज करने में लगेंगे 1.5 आवर्स। तो गाइज यहाँ पे दोनों का भी काफी ज्यादा सिमिलर सा है बैटरी चार्जिंग टाइम। तो गाइज आगे बढ़ते हैं कनेक्टिविटी के साथ। कनेक्टिविटी में, में दोनों काफी ज्यादा सिमिलर से लगे हैं, बस इनका जो एक चीज है वो काफी ज्यादा सिमिलर है, बाकी सारे चीजें अलग है। यहाँ पे छोटी छोटी चीजें यहाँ पे काफी ज्यादा मैटर करती हैं। तो गाइज यहाँ पे मैं सबसे पहले कहना चाहूंगा कि दोनों में यहाँ पे ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिलता है, दोनों में भी आपको यहाँ पे मैग्नेटिक कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं इनके ईयरबड्स में। जैसे आप इसे अपने मैग्नेट्स को ओपन कर देते हैं वैसा जो है अपना फोन में कनेक्ट हो जाता है, और जैसे आप मैग्नेट्स को चिपका देते हैं वैसे ही जो आपका जो ये नेक बैंड है वो डिस्कनेक्ट हो जाता है आपके फोन के साथ। ये फीचर काफी बढ़िया काम करता है दोनों भी फोन्स में। बट दोस्तों यहाँ पे अभी से डिफरेंस स्टार्ट होने लगता है दोनों में भी। अगर आप डुअल पेयरिंग फीचर काफी ज्यादा यूज करते हैं तो गाइज आपको boAt Rockerz 265 वर्जन 2 जो है वो काफी बढ़िया लगेगा, क्योंकि यार यहाँ पे आपको डुअल पेयरिंग फीचर देखने को मिल जाता है। और अगर मैं वहीं पे बात करूं realme buds wireless की, तो गाइज आपको यहाँ पे डुअल पेयरिंग फीचर देखने को नहीं मिलता है। डुअल पेयरिंग फीचर ना देखने की वजह से यहाँ पे कनेक्टिविटी में भी मैं यहाँ पे विनर देना चाहूंगा boAt Rockerz 265 V2 को। और साथ ही साथ अगर आप कुछ ज्यादा ही कनेक्शन में अगर आपको कोडेक्स वगैरह की परवाह है तो गाइज यहाँ पे कोडेक्स भी आपको ज़्यादा देखने को मिलता है realme buds wireless में। यहाँ पे आपको एसबीसी और एएसी कोडेक देखने को मिल जाता है, और वहीं पे आपको boat में सिर्फ एसबीसी का कोडेक देखने को मिलता है। ये एक छोटा सा कमी है यहाँ पे boAt Rockerz 265 वर्जन 2 में। तो गाइस आगे बढ़ते हैं साउंड क्वालिटी की तरफ। दोस्तों यहाँ पे साउंड क्वालिटी काफी ज्यादा एक मेन पॉइंट हो जाता है। अगर आप कोई भी नेक बैंड या फिर ईयरफोन्स खरीदने निकलते हैं तो गाइस यहाँ पे साउंड क्वालिटी में दोनों भी जो है एक दूसरे को काफी बढ़िया तरीके से टक्कर देते हुए दिखते हैं। अगर मैं बात करूं यहाँ पे बेस की, तो गाइस यहाँ पे बेस स्ट्रेट अप मैं बोलना चाहूंगा यहाँ पे बेस जो है boAt Rockerz 235 का 265 वर्जन 2 का जो यहाँ पे काफी बढ़िया है। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पे realme buds wireless की, तो यार यहाँ पे मुझे बेस काफी ज्यादा कम लगा है। बेस मुझे ऐसा लगा है कि यार यहाँ पे प्लास्टिक ही लगा है हल्का सा बेस। और वहीं पे गाइस यहाँ पे boAt Rockerz 265 वर्जन 2 को यहाँ पे काफी ज्यादा एडवांटेज है, वो है यहाँ पे आपको इक्विलाइजर मोड। यहाँ पे आपको इक्विलाइजर मोड देखने को मिलता है, जिसके हेल्प से आप यहाँ पे जो इसके मोड चेंज कर सकते हैं। अगर आपको बैलेंस साउंड क्वालिटी पसंद है तो गाइस यहाँ पे आप बैलेंस साउंड क्वालिटी में यूज कर सकते हैं इसे। अगर आपको बेस ज्यादा पसंद है तो गाइस आप इसके इक्विलाइजर को एक बार चेंज करके जो है आप यहाँ पे बेस मोड यूज कर सकते हैं। वहीं पे अगर मैं बात करूं यहाँ पे लोज मिड्स एंड हाइज दोनों में भी काफी ज्यादा बढ़िया है। हालांकि मुझे यहाँ पे थोड़ा सा क्लैरिटी ज्यादा अच्छा लगा है realme buds wireless में, और साथ ही साथ यहाँ पे क्लैरिटी इसमें भी अच्छी लगी है। बट गाइज यहाँ पे अगर मैं ओवरऑल साउंड क्वालिटी में अगर रेटिंग देना चाहूँ तो गाइज बेस में मैं देना चाहूंगा 5 आउट ऑफ 5 boAt Rockerz फाइव को, 265 वर्जन 2 को, और वहीं पे यहाँ पे मैं देना चाहूँगा realme buds wireless को फोर आउट ऑफ फाइव। थोड़ा और अच्छा हो सकता था और बेस थोड़ा और एनहेंस करके दे सकते थे। तो गाइज यहाँ पे जो है और क्लैरिटी और बाकी सारी चीज़ों में अगर मैं रेटिंग देना चाहूँ, यहाँ पे मैं देना चाहूँगा 4.5 आउट ऑफ 5 और मैं यहाँ पे देना चाहूँगा 3.8 आउट ऑफ 5। तो गाइज यहाँ पे साउंड क्वालिटी में इतना ही था।
तो गाइस अब अभी जो आवाज सुन रहे हैं ये रिकॉर्ड हो रहा है boAt Rockerz 265 वर्जन 2 के माइक्रोफोन से। आप, आप ये जो आवाज सुन के इसको जज कर सकते हैं कि कैसा आपको जो है इसके साउंड क्वालिटी मिलने वाला है इसके माइक्रोफोन से, और क्या आप इसको यूज करके मीटिंग्स या फिर आपके स्कूल के लेक्चर के लिए इसे यूज कर सकते हैं। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको वेयर किया हुआ है अपने नेक में और कानों में मैंने इसका ईयरबड जो है वो पहन के रखा हुआ है।
तो गाइस अब आप ये जो आवाज़ सुन रहे हैं ये रिकॉर्ड हो रहा है realme buds wireless है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसे वेयर कर लिया है। और गाइस आप इस ऑडियो को सुन के यहाँ पे जज कर सकते हैं कि आपको यहाँ पे कैसा साउंड क्वालिटी मिल रहा है इसके माइक्रोफोन से। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसे वेयर किया हुआ है। और गाइस आप यहाँ पे जज करके बता सकते हैं कि आप यहाँ पे जो है इसको यूज कर सकते हैं कि नहीं मीटिंग्स वगैरह और आपके लेक्चर्स के लिए।
तो गाइज अगर गेमिंग की बात करें तो गाइज यहाँ पे दोनों भी नेक बैंड्स यहाँ पे मैं बिल्कुल भी रिकमेंड आपको नहीं करूंगा। अगर एक काफ़ी ज़्यादा प्रो प्लेयर हैं आप, अभी आप अगर पबजी में काफ़ी ज़्यादा रैंक वाले प्लेयर हैं तो गाइज आपको मैं दोनों भी नेक बैंड में से कोई भी नेक बैंड रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि यार इन दोनों में भी आपको काफ़ी अच्छा खासा लेटेंसी देखने को मिल जाता है। हालांकि दोस्तों realme buds wireless में आपको जो है गेमिंग मोड देखने को नहीं मिलता है। बाकी सारे realme के जो नेक बैंड्स आते हैं उसमें आपको गेमिंग मोड देखने को मिलता है, बट दोस्तों इसमें जो है आपको गेमिंग मोड बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता है। और साथ ही साथ यहाँ पे जो है realme link के ऐप में आप इसके कोई भी कंट्रोल्स को चेंज नहीं कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोनों भी नेक बैंड्स को गेमिंग में यूज़ करने की, अगर आप एक काफ़ी ज़्यादा बिगिनर प्लेयर हैं तो गाइज आप इन दोनों में से कोई भी नेक बैंड को बाई कर सकते हैं। बट दोस्तों अगर आप एक काफ़ी ज़्यादा प्रो प्लेयर है तो दोस्तों मैं यहाँ पे बिल्कुल भी आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कोई भी नेक बैंड। दोस्तों आगे अगर मैं अपने वर्डिक्ट की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पे दोनों भी नेक बैंड काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगे हैं मुझे। हालांकि दोस्तों मैं थोड़ा सा ज़्यादा मुझे अच्छा लगा है boAt Rockerz 265 V2। और अगर आपको आ, अगर कट और अगर आपको एक काफ़ी ज़्यादा स्लिम सा डिवाइस, काफ़ी ज़्यादा लो वेट वाला डिवाइस और आपको ज़्यादा बैटरी नहीं चाहिए, अगर आपका 110 एम एच अगर आपके पूरे दिन में जो है सफिशिएंट है तो गाइस आप यहाँ पे realme buds wireless के साथ जा सकते हैं और आपको realme link का भी आपको यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और अगर आपको ज़्यादा बैटरी लाइफ चाहिए, सारे एडवांस्ड फीचर्स चाहिए जो कि आज हमें जो देखने को मिलता है वन प्लस वायरलेस जी में हज़ार रुपये में, दो हज़ार रुपये में, वो आपको सारे फीचर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे जो कि पंद्रह सौ रुपये में boAt Rockerz 265 V2 में देखने को मिलता है। तो गाइज आपको अगर सारे फीचर्स चाहिए तो आप सिंपली जाइए boAt Rockerz 265 V2 के साथ। और अगर मैं आपको रिकमेंडेशन, मेरी खुद के रिकमेंडेशन की बात करूँ तो गाइस आप सीधे सीधे जाइए boAt Rockerz 265 V2 के साथ, क्योंकि यार ऑलराउंडर काफ़ी बढ़िया पैकेज निकल करके आता है। USB type C port, काफ़ी बढ़िया sound quality, dual pairing फीचर, इक्विलाइजर मोड देखने को मिलता है आपको, काफ़ी ज़्यादा सही आपको ये नेक बैंड देखने को मिलता है। बस यहाँ पे इसका एक डाउन पॉइंट ये निकल करके आता है कि दोस्तों ये नेक बैंड जो है अभी भी फ्लिपकार्ट में सेकेंड सेल पे नहीं आया है। बट दोस्तों मैं आपको एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि आपका इसको वेट करना, इसके लिए वेट करना काफ़ी ज़्यादा वर्थ it होगा। तो गाइस इसके लिए बिल्कुल आप वेट करना और इसी को बाई करना। अगर आपको realme का नेक बैंड ज़्यादा पसंद आता है, अगर आपको लाइट वेट चाहिए, अगर आपको येलो कलर का कॉम्बिनेशन चाहिए, येलो ब्लैक का कॉम्बिनेशन चाहिए और आपको सिर्फ realme ब्रांड का ही बाई करना है, तो गाइस आप यहाँ पे realme buds wireless के साथ जा सकते हैं। और दोस्तों इतना था इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों नीचे लाइक बटन दबाना मत भूलिएगा और दोस्तों नीचे कमेंट करके बताइएगा मुझे कि आपको ये वाला सेटअप कैसे लगा है, कैसे आपको लगा है ये पीछे का बैकग्राउंड। तो गाइस इतना ही था इस वीडियो में, कमेंट करके नीचे बता दीजिए सेटअप के बारे में। तो दोस्तों तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।